जारखन में तेज विकास के लिए ये जरूरी है कि हाँ कानून व्यवस्ता अच्छी हो, शाचन प्रशाचन इमांदार हो, लेकिन जब से यहाँ जे एमेम और कॉंग्रेस की परिवारबादी, ब्रश्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है, तब से सीतियां बहुत बिगडी है, जे एमेम का मतलब हो गया है, जम करके खाओ, जारखंड में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है, तुष्टी करण के चलते गुशपैट बढ़ती जा रही है, और यहाँ जे एमेम कॉंग्रेस के नेताओं का, एक ही काम रह गया है, अपनी तिजोरियां भरने का, इन लोगों ने जारखंड की जनता को लूट कर, आपको लूट कर, आपके पसीने की कमाई को लूट कर, अपने लिए बेनामी संपतियों के पहाड बना लिये हैं, आपने देखी हैं, ना यहाँ किस तरह नोटों की गड़ियां निकल रही हैं, मैंनो तो अपनी आँखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही नहीं हैं, पहली बार टीवी पे देखा क्या जारखंड कमाल कर रहा हैं, कोईले के डेर तो देखे से, नोटों के डेर देख रहे हैं, और अभी बाबु लान लिते हो, तो बड़िया वड़नान किया है इसका, भायो बहनों, यह आपका पैसा है, यह जारखंड के गरीब आदिवास्यों का पैसा है, यह आपका पैसा है, आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था, इसे लूट लिया गया है, क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे, क्या ऐसी बेइमानी जारखंड में चलने दोगे, क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है, ऐसे ब्रस्टाचारियों के खिलाब, कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए, उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए, जो जन्ता का लूटा है, वो लोटाना पड़ेगा, ये मोदी की गारंटी है,